सभी को नमस्कार। आज की हमारी क्लास वेटनरी मेडिसिन की है और आज हम पढ़ेंगे पुलोरम डिजीज। ये मुर्गियों की या पोल्ट्री की एक बैक्टीरियल डिजीज है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है कि पुलोरम किस प्रकार की डिजीज़ है। तो पुलोरम पोल्ट्रियों की एक बैक्टीरियल डिजीज़ है जिसे कई अन्य नामों से भी जाना जाता है। सबसे पहला अन्य नाम है इसका bacillary white diarrhoea, B W D, bacillary white diarrhoea. दूसरा इसका अन्य नाम है सूक्ष्मजीवी सफ़ेद दस्त, सूक्ष्मजीवी सफ़ेद दस्त। यह रोग चुज्जू में तीव्र गति से फैलने वाला संक्रामक रोग है और इस रोग में चुज्जू में 50 से 100 प्रतिशत तक मृत्यु हो सकती है। नेक्स्ट अपन देखते हैं पुलोरम की एटियोलॉजी या कारण, किस जीवाणु के कारण यह रोग होता है। तो पुलोरम डिजीज एक साल्मोनेला पुलोरम नामक जीवाणु से होने वाला रोग है। साल्मोनेला पुलोरम ये जीवाणु का नाम है जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है पुलोरम डिजीज का प्रसारण या ट्रांसमिशन कैसे होता है, यानी यह रोग एक पक्षी से दूसरे पक्षी में कैसे फैलता है। तो सबसे पहला कारण है इसका अंडों के माध्यम से, दूसरा है रोगग्रसित चूजों के संपर्क से, तीसरा है कुक्कुटशाला के बिछावन, बीट, आहार व पानी के संपर्क से। नेक्स्ट कारण है हैचरी व अंडों के छिलकों से। अगला है जब कोई पक्षी है जो रोगग्रसित हो जाता है और वो स्वस्थ पक्षी को चोंच मारता है तो उसके माध्यम से भी पुलोरम डिजीज है जो फैलती है। रोगग्रसित कुक्कुट के चोंच मारने से, चूहे व मच्छरों से और कुक्कुटशाला को देखने वाले व्यक्तियों के संक्रमण से भी ये रोग फैलता है। नेक्स्ट है पुलोरम डिजीज का इंक्यूबेशन पीरियड। इस रोग का जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो आपके चार से दस दिन होता है और जो सुअर होता है वो आपके पुलोरम डिजीज का कैरियर या वाहक होता है, जो हमेशा पुलोरम डिजीज के लिए वाहक का काम करता है। नेक्स्ट है सिम्टम या लक्षण। इसके लक्षण है जो चूजों में अलग दिखाई देते हैं और जो वयस्क मुर्गी होती है उसमें अलग दिखाई देते हैं। तो सबसे पहले अपन चूजों में लक्षण देखते हैं कि पुलोरम डिजीज में चूजों में क्या लक्षण दिखाई देते हैं।
तो सबसे पहला लक्षण तो आपकी यही है कि हैचिंग के तुरंत बाद 50 प्रतिशत तक चूजे मर जाते हैं। जैसे अंडे होते हैं, अंडे से चूजा निकलने की क्रिया को हैचिंग कहते हैं। और जैसे ही अंडे से चूजा निकलता है तो मान लो अपने पास सौ अंडे हैं तो उनमें से पचास अंडे जिनसे चूजा निकलेगा और चूजा निकलते ही उसकी मृत्यु हो जाएगी। दूसरा इसका लक्षण है पंखों का रूखापन हुए पंख नीचे झुके हुए। पंख है जो रफलेड हो जाते हैं और नीचे की तरफ़ झुक जाते हैं। नेक्स्ट लक्षण है चूजे आँख बंद करके ब्रूडर में जल रहे बल्ब के नीचे इकट्ठे हो जाते हैं। यानी जब मुर्गी अंडा दे देती है तो अंडा देने के पश्चात अपन अगर उसको आर्टिफिशियल ब्रूडिनेशन करते हैं तो ब्रूडिनेशन का मतलब होता है अंडे से चूजा निकालने के लिए जो उसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है बीस इक्कीस दिन का तो उस दौरान उसको ब्रूडिनेट किया जाता है। और ब्रूडिनेशन के लिए क्या होता है, एक कटोरीनुमा संरचना होती है जिसके अंदर एक बल्ब लगा रहता है और उसके अंदर आवश्यकता अनुसार उसका आकार होता है कि कितने अपने पास अंडे हैं और उनसे कितने चूजे अपने को निकालने करने, उस हिसाब से तो उसमें एक बल्ब लगा रहता है। तो ये चूजे हैं, जैसे ब्रूडिनेशन हो जाता है तो ये अंडे से चूजे निकलते हैं। तो निकलने के पश्चात ये चूजे क्या करते हैं कि जो ब्रूडर है अपना, उस ब्रूडर में जो बल्ब जलता है उस बल्ब के नीचे इकट्ठे हो जाते हैं। नेक्स्ट है, श्वास लेते समय हाँफते हैं। जैसे चूजे श्वास लेते हैं तो श्वास लेते समय हाँफते हैं। नेक्स्ट लक्षण है, चूजों को सफ़ेद चिकने दस्त हो जाते हैं। नेक्स्ट है, चोंचों की आवाज़ करते हैं और चूजों का हॉक जॉइंट व फेटलॉक जॉइंट सूज जाता है। नेक्स्ट आपके एडल्ट पोल्ट्री यानी वयस्क मुर्गियों में क्या लक्षण दिखाई देते हैं? वयस्क मुर्गियाँ हैं जो सुस्त हो जाती है, उनके कलंगी पर या कोम्ब पर पीलापन नजर आता है। मुर्गियाँ हैं जो पंख व सिर नीचे झुकाए हुए रखती है और पक्षी को हरे सफ़ेद दस्त हो जाते हैं। नेक्स्ट लक्षण है, पंख बिखरे हुए तथा नीचे लटके हुए दिखाई देते हैं और पक्षियों में दस्त होने के कारण डिहाइड्रेशन से मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट है डायग्नोसिस या निदान। According to symptom, blood test और सीरम ट्यूब टेस्ट, इनके आधार पर पुलोरम डिजीज़ का डायग्नोसिस या निदान किया जाता है। नेक्स्ट आपके उपचार, तो सबसे पहले तो बचावी उपचार है, उसके पश्चात अपने को कुछ ट्रीटमेंट करना है इनका। ट्रीटमेंट में अपन क्या करेंगे, एक नेपटिन पाउडर आता है, जिसको अपन 800 ग्राम नेपटिन पाउडर लेंगे और एक क्विंटल या 100 किलो मुर्गियों का दाना या आहार लेंगे और उस 100 किलो में 800 ग्राम आपका नेपटिन पाउडर मिलाना है और वो अपने चूजों को या मुर्गियों को 10 दिन तक खिलाना है। पहला उपचार ये हो गया। अगर अपने पास चूजे या मुर्गियाँ कम है तो अपन उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी 100 किलो पे 800 ग्राम लेना है तो अब आप जितने अपने पास मुर्गियाँ हैं उस हिसाब से कर लेते हैं। दूसरा ट्रीटमेंट इसका करना है कि ट्राईमेथोप्रिम व सल्फाडाइजिन, ये इसमें कंपोजिशन या साल्ट होता है और इसके नाम से ब्रोट्रिम आता है और इस ब्रोट्रिम को अपन ओरली पिलाना है। ओरली कैसे पिलाना है ब्रोट्रिम को? एक एम एल प्रति दो से चार लीटर पानी में घोलकर तीन से पाँच दिन तक ओरली पिलाना है। नेक्स्ट है ट्राईमेथोप्रिम व सल्फामेथोक्साजोल, ये साल्ट है और इस साल्ट के का है जो एक पाउडर आता है, उस पाउडर का नाम आपके ओरिप्रिम पाउडर, और ये ओरिप्रिम पाउडर है जो एक ग्राम चार लीटर पानी में घोलना है आपको और उसका पाँच से सात दिन तक उसको पिलाना है। यानी एक ग्राम पाउडर को चार लीटर पानी में घोलना है और जितने अपने पास पोल्ट्री या चूजे हैं उसके अकॉर्डिंग जो भी उनका पीने का पानी होता है उसके अंदर घोलते हैं और पाँच सात दिन तक ये उपचार करते हैं। नेक्स्ट है इसका कंट्रोल या बचाव। तो कंट्रोल या बचाव के लिए क्या करना है, सबसे पहले कुक्कुटशाला या जो भी अपना पोल्ट्री फार्म है उसकी साफ़ सफाई का पूर्ण ध्यान रखना चाहिए। जो अंडे संक्रमित हो जाते हैं उनकी हैचिंग नहीं करानी चाहिए। नेक्स्ट है कि रोगग्रसित पक्षी के संपर्क में जो भी बिछावन या चारा आता है, आहार आता है सॉरी, उसको जला देना चाहिए और रोगी पक्षियों को स्वस्थ पक्षियों से अलग रखना चाहिए। यही इसका कंट्रोल या बचाव है। इसके अलावा अभी तक पुलोरम डिजीज़ है जिसकी कोई वैक्सीन नहीं बनी है, कोई टीका उपलब्ध नहीं है इसका, इसका सपोर्टिव ट्रीटमेंट है वही सबसे अच्छा होता है। तो ये आपकी पुलोरम डिजीज़ है वो कंप्लीट हो जाती है और आप ये क्लास देख रहे हो, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।